का न्यायाधीशों पर। परसों अदानी मामले की सुनवाई होनी है और आज अखबार छाप रहा है, संघ का अखबार, संघ की मैगजीन पांचजन्य छाप रहा है और वो संघ जो खुद पंजीकृत नहीं है वो कह रहा है कि देश का सर्वोच्च न्यायालय राष्ट्र विरोधी ताकतों के हाथ में टूल बन गया। हमारा दूसरा सवाल है फादर ऑफ हिपोक्रेसी से, जो मदर ऑफ डेमोक्रेसी के प्रधानमंत्री हैं, कि आप अपने परम मित्र गौतम अदानी के महाघोटाले में जांच क्यों नहीं करते, उस पे जवाब क्यों नहीं देते। अब सलाह मत भूलिए, हम भी कुछ राज्यों में सरकार में हैं, आने भी वाले हैं, 24 भी आ रहा है, मौसम बदलता है। ये सलाह प्रधानमंत्री को भी है और उन अफसरों को भी है जो उनके हाथ में आज खिलौना बने हुए हैं। हमारी शराफत को हमारा गहना मानो, हमारी कमजोरी मत मानो। हम भी कभी आएंगे और जहां हैं वहां भी कुछ दिखा सकते हैं आपको। धन्यवाद। जयराम जी।
मैं यही कहूंगा कि ये धमकी की राजनीति से हम पीछे हटने वाले नहीं हैं। हम इसका कड़ा मुकाबला करेंगे। छापे होने दीजिए, जहां छापे होने चाहिए वहां तो होती नहीं है। इन्होंने कई नाम गिनाए पवन जी ने। हमारे देश का सबसे बड़ा घोटाला अभी जिसकी जानकारी रोज कुछ ना कुछ आती रहती है, जिसमें प्रधानमंत्री खुद खुद जुड़े हुए हैं। प्रधानमंत्री के पसंदीदा पूंजीपति गौतम अडानी के बारे में जो जानकारी निकल रही है रोज, उनके कारनामे की, सब गैर कानूनी कारनामे, उस पर तो कोई जांच नहीं होती। उस पर जेपीसी की मांग नकारा जाता है। जहां छापे होने चाहिए, जहां कानून का उल्लंघन हुआ है, वहां तो छापे नहीं पड़ते। और कई मिसाल पवन जी ने आपको बताए हैं, जो फेयर एंड लवली के नाम पर आज बीजेपी के सदस्य बन गए हैं। पर ये छापा चलता रहेगा, आज हो सकता है कल भी होगा, हम कुछ नहीं कह सकते। पर एक बात हम बिल्कुल साफ करना चाहते हैं कि हमारे लिए हम कोई चीज़ छिपा नहीं रहे हैं। छापे होने दीजिए, हम इसका मुकाबला करेंगे, हम पीछे हटेंगे नहीं। हमारा महाअधिवेशन चलेगा 24 तारीख को, 25 तारीख को, 26 तारीख को। हाथ से हाथ जोड़ो जो टैगलाइन है उसके आधार पर यह महाअधिवेशन हो रहा है, वो चलता रहेगा।
और भारत जोड़ो यात्रा में जो हमने सफलता हासिल की है, जो परिवर्तन हम लाए हैं हमारे राजनीति में, हमारे संगठन में, वो बरकरार रहेगा। शुक्रिया। के सवाल हैं? हाँ, yes Supriya. You want it in English? Well, since 5 o'clock this morning, the Enforcement Directorate, the ED, the organization entrusted by Mr. Modi, ED, Exterminating Democracy, has been raiding our senior colleagues in Chhattisgarh. 5 or 6 of our very senior colleagues have been raided since morning 5 o'clock. This is clearly the politics of vendetta, politics of vengeance, politics of harassment. And this is supposed to be a curtain raiser for the 85th plenary of the Indian National Congress. We are not afraid. We have nothing to hide. We will not be intimidated. I have repeatedly said Mr. Modi's policy of FDI is fear, deceit, and intimidation. This is his real FDI policy. We will not be afraid. We will not be intimidated. We will not be cowed down. The success of the Bharat Jodo Yatra, followed by the Haath Se Haath Jodo Abhiyan, and now the 85th plenary, where about 15,000 delegates are expected to participate. 6 resolutions will be adopted. We have brought about a transformation in Indian politics. We have shaken this government. We are asking 3 questions every day, 14 consecutive days. We have asked questions of the Prime Minister directly on how he has helped Gautam Adani perpetrate this giant fraud and
सीधी तस्वीरें आपको delhi से दिखा रहे थे, जहां ED के छापे पर Congress की Press Conference हो रही है। आपको बता दें कि जयराम रमेश और पवन खेरा जयराम रमेश और पवन खेरा इस Press Conference को ले रहे थे और छापे होने दीजिए, हम मुकाबला करेंगे, ऐसा चैलेंज करते हुए बीजेपी को नजर आए हैं।